यूकरेन पर हमला बोलने के बाद रूसी राश्पती व्लादमेर पुतिन दुन्या की नस्रों में खलनायक बन गए है पश्चमे देशों ने रूस पर कड़े आतिक प्रतिबंद लगा हैं अमेरिका यूरोप में पुतिन के खिलाफ रूस प्रदर्शन चल रहे हैं कुछ पोस्टर्स में पुतिन को 21 सदी का हिटलर बताया क्या अब फ्रांस की राज़ानी पैरसस्तित गेविन म्यूसियम ने भी पुतिन के तुलना हिटलर से की है यहाँ पर पुतिन का एक वेट स्टैचू लगा हुआ था जोसे हटा दिया गया है यूसियम के निदेश्चुक ने न्यूस एज़नसी एफपी से बाचुट में कहा कि उक्रेण पर रूस के हमने के चलते उन्होंने ये फैसला किया है गेविन मुजियम के डारेक्टर ने कहा हमने गेविन मुजियम में कभी भी हिटलब जैसे तानाशाहों को नहीं रखा आज हम पुतिन को नहीं रखना चाते पुतिन को घर में विरोध का सामना करना पड़ रहा है जंग के खिलाफ प्रदर्शन करने वाले स्कूली बच्चों को भी रूसी पुलिस ने कथित तोर पर गिरफ़तार कर लिया है वो विडी इंफो की डिपोर्ट के अंशार रूस के पचाश शहरों में युद्ध विरोधी प्रदर्शनों के आरोप में साथ जार लोग हिरासत मिलिये जा चुके हैं इनमें कई बच्चे भी शामिल हैं मौसको में मौजोफ उपक्षी नेताओं ने स्कूली बच्चों को बुलिस वैन में बठा कर ले जाने और धाने में रखने की तस्वीरे जारी की इन बच्चों का कसूर ये है कि इन्होंने जंग के खिलाफ पोस्टर बैनर लहराये थे इन्हें उग्रवादी और देश्ट्रोगी के आरोप में ट्रेल भीजा जा सकता है रूस में सरकार या ज्रंग विरोधी प्रदर्शन करने पर देश्ट्रोगी धाराओं में केस दर्स करने का प्रावधार है